Dear students, welcome in the lecture on reaction mechanism of octahedral complexes. तो बच्चों आपका स्वागत है फिर से इस लेक्चर में जहां पर हम डिस्कस करने जा रहे हैं reaction mechanism octahedral complexes की और स्पेशली इसमें हम पढ़ने वाले हैं एसिड हाइड्रोलिसिस और एक्वेशन। आपने देखा था इससे पहले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था एसिड हाइड्रोलिसिस और aquation for a particular type of और ऑक्टाहेड्रल कंपाउंड। तो एक पर्टिकुलर ऑक्टाहेड्रल कंपाउंड के लिए हमने एसिड हाइड्रोलिसिस की स्टडी की थी। वहां पर हमने स्टडी किया था कि जो ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स जिसमें कि इनर्ट लिगेंड ना तो Pi Donor था और ना ही अच्छा पाई एक्सेप्टर था, तो उसकी मैकेनिज्म को जानने की कोशिश की थी हमने सेकंड पार्ट में। और यहाँ पर हम एक डिफरेंट टाइप के ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स को डिस्कस करेंगे, उसके एसिड हाइड्रोलिसिस को डिस्कस करेंगे या उसके एक्वेशन को डिस्कस करेंगे। तो वो ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स कौन सा है उसको हम देखेंगे। तो वो ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स कौन सा है जिसमें नॉन लिविंग लिगेंड यानी इनर्ट लिगेंड कैसा है, एक अच्छा Pi Donor ligand है। तो ये डिफरेंस है, हम पहले कंपाउंड से इसको कंपेयर कर रहे हैं जिसमें नॉन लिविंग जो लिगेंड था उसमें न तो Pi Donor ligand था, जो इनर्ट लिगेंड था, ना ही वो पाई एक्सेप्टर था। बट इस केस में आप देख रहे हैं कि ये एक ऐसा लिगेंड है जो कि Pi Donor ligand है। कौन सा लिगेंड? जो कि एक इनर्ट लिगेंड है। तो इस केस में आप देखेंगे कि रेट ऑफ हाइड्रोलिसिस, जैसे अगर हम दो कंपाउंड में कंपेयर करें तो आप देखिए ये सिस कोबाल्ट का कॉम्प्लेक्स है और ये भी सिस कोबाल्ट कॉम्प्लेक्स है, दोनों में प्लस चार्ज है कॉम्प्लेक्स के ऊपर, ओके। लेकिन डिफरेंस क्या है एक लिगेंड का जो कि यहाँ पर OH है और यहाँ पर NH3 है। तो अगर हम देखेंगे ये जो लिगेंड है, जो जो OH लिगेंड है, ये एक कैसा लिगेंड है, ये एक लिगेंड है जो कि इनर्ट, ओके, ये कैसा लिगेंड है, एक इनर्ट लिगेंड है, ओके। और अगर हम यहाँ पर देखें तो NH3 एक इनर्ट लिगेंड है। अगर हम Cl को देखें तो ये क्या है, living ligand. Living ligand means active ligand है। ऐसे यहाँ पर जो Cl है वो क्या है, लिविंग लिगेंड। तो मैंने आपको बताया था कि दो तरीके के लिगेंड्स होंगे ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स में, एक इनर्ट लिगेंड होगा और एक होगा जो कि पार्टिसिपेट कर रहा होगा। ये एक्टर लिगेंड है और ये स्पेक्टेटर लिगेंड है। तो डिफरेंस क्या है इन दोनों में कि एक में OH है और एक में NH3 है। तो OH क्या है, एक अच्छा Pi Donor ligand है, एक अच्छा Pi Donor ligand है।
जिसके पाई ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन पेयर होता है वो आसानी से अपना पाई इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, इलेक्ट्रॉन पेयर, जबकि NH3 एक अच्छा Pi donor ligand नहीं है। तो ऐसे केस में आप देखेंगे जहां पर Pi donor ligand पाया जाएगा, inert ligand, वहां पर रेट ऑफ हाइड्रोलिसिस अधिक होगा, और जहां पर ये जो inert ligand है अगर ये अच्छा Pi donor ligand नहीं है तो इसका रेट ऑफ हाइड्रोलिसिस क्या होगा, कम होगा। और ये जो रिएक्शन है ये एस एन वन मैकेनिज्म के थ्रू होती है, यानी इस कॉम्प्लेक्स का अगर हम हाइड्रोलिसिस करेंगे या एक्वेशन करेंगे तो वो फास्ट होगा और इसका अगर हम एक्वेशन करेंगे तो वो स्लो होगा। क्यों होगा, आप उसकी रिएक्शन मैकेनिज्म को देखेंगे और ये रिएक्शन मैकेनिज्म क्या है, एस एन वन मैकेनिज्म है। तो यहाँ पर देखिए मैंने आपको एक कॉम्प्लेक्स लिखा हुआ है और यहाँ पर हम एग्जाम्पल ले रहे हैं सिस कॉम्प्लेक्स का। तो ये आप देख सकते हैं सिस कोबाल्ट का कॉम्प्लेक्स है जहां पर ये जो लिविंग लिगेंड है ये inert ligand की सिस पोजीशन पर है, ये inert ligand है। तो यहाँ पर क्या होगा, एस एन वन मैकेनिज्म के थ्रू रिएक्शन होती है और एस एन वन मैकेनिज्म के थ्रू जब रिएक्शन होती है तो आप देखेंगे कि जो सी एल है, जो सी एल नेगेटिव के ऊपर, जो सी एल है, सॉरी, जो लिविंग ग्रुप है वो निकलेगा पहले, रिलीज होगा। ये क्या है, slow step, rate determining step है। ये reaction S N one mechanism के थ्रू हो रही है। और हम देख लें कि ये रिएक्शन एस एन वन क्यों होती है। फिर से हम बैक आ रहे हैं, तो आपको मैंने एक फैक्टर बताया था कि अगर ये जो inert ligand है, अगर ये इसका अगर बेसिक नेचर अच्छा होगा, अगर ये बेसिक नेचर इसका अच्छा है, ये आसानी से इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर पा रहा है मेटल सेंटर को, तो ये reaction S N one mechanism के थ्रू आसानी से होगी। तो क्योंकि ये जो inert ligand है ये आसानी से अपना इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर सकता है, इसलिए ये reaction S N one mechanism के थ्रू होती है। तो ये जो सिस कॉम्प्लेक्स है यहाँ पर ये जो लिविंग लिगेंड है पहले निकलेगा तो ये फाइव कोऑर्डिनेटेड कॉम्प्लेक्स बनाएगा। तो ये कोबाल्ट कैसा हाइब्रिडाइज्ड है, तो ये अगर आप इस कोबाल्ट को देखेंगे तो this cobalt is S P three D two hybridize. कैसा हाइब्रिडाइज्ड है, S P three D two hybridize, क्योंकि ऑक्टाहेड्रली सराउंडेड है छह लिगेंड से, और जैसे ही यहाँ से एक लिगेंड यहाँ से निकलेगा तो आप देखेंगे इसका जो एक S P three D two hybridize जो ऑर्बिटल है वो कैसा हो जाएगा, एम्प्टी। कैसा हो गया, खाली। तो देखिए ये इसका ऑर्बिटल खाली हो गया जो पहले भरा हुआ था, क्योंकि ये क्या कर रहा था, इस Cl के से इलेक्ट्रॉन ले रहा था, अब ये खाली हो गया। अब आप देखिए कि ये OH क्या करेगा, OH के पास क्या है, OH के पास एक p orbital है जो कि आसानी से इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर सकता है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो ऑर्बिटल है ये कैसा है, फील्ड ऑर्बिटल है। ये फील्ड ऑर्बिटल है OH का, जो कि पी इलेक्ट्रॉन किसको डोनेट कर सकता है, ये डोनेट कर सकता है ये इस D S P three D two hybridise orbital जो खाली है उसको ये इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर सकता है। इस तरीके से आप देख रहे हैं दोनों की सिमेट्री मैच कर रही है। और ये जो ज्योमेट्री है, ये ज्योमेट्री कैसी है, स्क्वायर पिरामिडल। तो एक इंटरमीडिएट जो बनेगा वो स्क्वायर पिरामिडल होगा। वो स्क्वायर पिरामिडल जो स्टेबल इंटरमीडिएट है यहाँ पर वो क्यों है, क्योंकि ये OH के पास एक ऐसा ऑर्बिटल है जो कि फील्ड है, जो कि अपना इलेक्ट्रॉन पेयर यहाँ पर empty sp3d2 orbital को डोनेट कर सकता है। इसके बाद आप देखेंगे ये जो इंटरमीडिएट ये फास्टली रिएक्शन करेगा H2O से, और H2O जो है वो यहाँ पर आकर फिक्स हो जाएगी और क्या प्रोडक्ट मिल जाएगा, सेम प्रोडक्ट मिलेगा। आप देखेंगे अगर स्टीरियो केमिस्ट्री देखेंगे तो आप देखेंगे cis reactant cis product generate करेगा। ओके, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये जो रिएक्शन है अगर OHCl के क्या है सिस पोजीशन पर है तो आप देख सकते हैं स्क्वायर पिरामिडल जो इंटरमीडिएट है वो स्टेबल होगा due to the, the bonding in between the filled p orbital of OH and empty orbital, empty hybridized sp3d2 orbital of this cobalt. और इसके बाद जो फर्स्ट रिएक्शन है उसके थ्रू ये प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होगा। तो एक सिस जो आइस, जो आइसोमर होगा वो सिस प्रोडक्ट ही देगा इस मैकेनिज्म के थ्रू। दूसरा अगर हम देखें बच्चों, हम एक ट्रांस कॉम्प्लेक्स की अगर बात करें जहां पर ये OH एक ऐसा लिगेंड है जो कि, अ, Pi donor ligand है और ये जस्ट इस लीविंग ग्रुप के कहाँ है, ट्रांस पोजीशन पर प्रेजेंट है। तो अब आप देखिए अगेन जो यहाँ पर जो कोबाल्ट होगा वो कैसा हाइब्रिडाइज्ड है, sp3d2। अगेन क्या होगा, ये जैसे ही Cl पहले स्टेप में रिमूव होगा जो कि एक स्लो स्टेप है, तो यहाँ पर क्या होगा कि ये empty sp3d2 hybridized orbital बनेगा। अब आप देख सकते हैं जो ये OH है इसका जो फील्ड ऑर्बिटल है ये और जो यहाँ पर जो कोबाल्ट का एम्प्टी ऑर्बिटल है ये एक दूसरे के साथ सिमेट्री मैच नहीं कर पा रहे हैं। तो जब ये सिमेट्री मैच नहीं करेंगे तो ये जो OH है ये इसको इलेक्ट्रॉन नहीं दे पाएगा, मतलब स्क्वायर पिरामिडल जो ज्योमेट्री है, जो इंटरमीडिएट है, वो स्टेबल नहीं होगा इस केस में। So this is not stable. और होगा क्या कि ये जो बॉन्ड्स हैं ये मूव करेंगे और मूव करने के बाद ये क्या बना देंगे, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल इंटरमीडिएट। और जब ये ट्राइगोनल बाई पिरामिडल इंटरमीडिएट बनेगा आफ्टर मूवमेंट, तो आप देख सकते हैं जो कोबाल्ट के जो ऑर्बिटल हैं, जो कि S P three D two empty और हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल था, उसकी सिमेट्री इस OH के साथ मैच कर रही है अब, और ये आसानी से क्या कर सकता है, जो OH का जो पाई, जो पी ऑर्बिटल है वो आसानी से यहाँ इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर सकता है। लेकिन इसके बाद क्या होगा बच्चों, क्योंकि जो, जो इंटरमीडिएट स्टेट है वो स्क्वायर पिरामिडल स्टेट नहीं है, यहाँ पर जो स्टेबल इंटरमीडिएट है वो ट्राइगोनल बाई पिरामिडल है, जो कि एक एनर्जेटिकली अनफेवरेबल स्टेट होती है। लेकिन ये क्यों होता है, क्योंकि जो OH है जो कि ट्रांसपोजिशन पर प्रेजेंट है वो इस ऑर्बिटल के साथ ओवरलैप नहीं कर सकता, क्योंकि सिमेट्री मैच नहीं होती है। तो इसको ओवरलैप करने के लिए इसमें बॉन्ड्स को मूव करना होगा ताकि ये बॉन्ड क्या हो जाए, बन जाए। तो अब आप जानते हैं कि जो ट्राइगोनल बाई पिरामिडल ज्योमेट्री होती है उसमें क्या होता है, बेरी स्यूडो रोटेशन। तो इसमें भी क्या होगा, बेरी स्यूडो रोटेशन होगा, और बेरी स्यूडो रोटेशन होने की वजह से क्या होगा कि यहाँ पर दो डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट बनते हैं, क्योंकि स्यूडो रोटेशन की वजह से पोजीशंस आसानी से चेंज हो सकती हैं। और आप देखेंगे या तो हमें क्या मिलेगा, एक सिस प्रोडक्ट मिलेगा, सिस प्रोडक्ट यानी OH, और जो OH2, जो OH2 जो नया ऐड हुआ है वो OH के सिस पोजीशन पर ऐड हो सकता है, या फिर OH की ट्रांस पोजीशन पर H2 add substitute हो सकता है। तो यानी जब एक ट्रांस आइसोमर में सब्स्टिट्यूशन होगा, ऐसा ट्रांस आइसोमर जहां पर OH एक अच्छा Pi donor ligand है, वहां पर दो तरीके के प्रोडक्ट पॉसिबल हैं, सिस और ट्रांस, सिस एंड ट्रांस। तो एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि जब इंटरमीडिएट स्टेट इस क्या होती है, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, तो उस ट्राइगोनल बाइपिरामिडल में क्या होता है, उसमें बेरी स्यूडो रोटेशन होता है, और इस बेरी स्यूडो रोटेशन की वजह से यहाँ पर दो तरीके के प्रोडक्ट्स मिल सकते हैं, मिक्सचर मिलता है, एक रेसमिक मिक्सचर, जिसकी वजह से दो तरीके के प्रोडक्ट हमें एक ही मिक्सचर में मिलते हैं। तो ये बच्चों डिस्कशन हमने किया about a compound in which the non living और inert ligand is pi donor. तो यहाँ पर एक ऐसा है Pi Donor है, क्योंकि ये Pi Donor है जो इनर्ट लिगेंड है, इसलिए ये रिएक्शन किसके थ्रू होगी, एस एन वन मैकेनिज्म के थ्रू होगी। और अगर हम जिस्ट देखें तो हम देखेंगे एक सिस आइसोमर एक सिस प्रोडक्ट देगा थ्रू स्क्वायर पिरामिडल इंटरमीडिएट। तो यहाँ पर जो स्टेबल इंटरमीडिएट है वो स्क्वायर पिरामिडल इंटरमीडिएट होगा, क्योंकि यहाँ पर जो सिमेट्री मैच कर रही है एम्प्टी ऑर्बिटल और फिल्ड ऑर्बिटल की, तो इस वजह से यहाँ पर इंटरमीडिएट कैसा होगा, स्क्वायर पिरामिडल। जबकि आप देखेंगे अगर एक trans isomer substitution reaction show करेगा तो वो जो, जो स्क्वायर पिरामिडल स्टेट है वो एनर्जेटिकली फेवरेबल यहाँ पर नहीं है। यहाँ पर हम कह सकते हैं कि यहाँ पर इसलिए फेवरेबल नहीं है क्योंकि ये जो और एम्प्टी ऑर्बिटल है कोबाल्ट के ऊपर और जो फील्ड ऑर्बिटल OH के ऊपर है उनकी सिमेट्री मैच नहीं कर रही है। इस वजह से ये, ये स्टेबल इंटरमीडिएट नहीं है, बल्कि ये इंटरमीडिएट किसमें बदल जाएगा, एक ट्राइगोनल बाइपिरामिडल इंटरमीडिएट में कन्वर्ट हो जाएगा। और ये जो ट्राइगोनल बाइपिरामिडल इंटरमीडिएट है इसमें वेरी स्यूडो रोटेशन होता है, उसकी वजह से जो प्रोडक्ट है यहाँ पर इन्वर्जन भी हो सकता है कॉन्फ़िगरेशन का और रिटेंशन भी हो सकता है। Okay, so this is all about the aquation reaction or acid hydrolysis reaction of the octahedral complex with an inert ligand that is having pi donor capability. Okay, in the next lecture we will discuss about the acid hydrolysis reaction of octahedral complexes in which the inert ligand is a pi acceptor ligand. So thank you very much.